जय माता दी दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel vrat tyohar kathayen। मैं हूं आपके साथ rimjhim_sharma। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ अमावस्या पर किए जाने वाले कुछ उपाय, कुछ ऐसे सरल टोटके शेयर करने जा रही हूं जिनको अपनाने से आपके जीवन में सुख समृद्धि का वास होता है। किसी भी प्रकार की अगर परेशानियां हैं वो दूर हो जाती हैं, पितृदोष दूर होते हैं, काल सर्प दोष जैसे दोष भी अमावस्या की तिथि में अगर हम कुछ सरल उपाय करते हैं तो उसमें हमें बहुत ही राहत मिलती है। माता लक्ष्मी को इन उपायों से आप प्रसन्न कर सकते हैं। तो जो भी उपाय आपको अच्छे लगे कम से कम एक दो जरूर अपनाइएगा। देखिए, हर मास में जो पंद्रहवीं तिथि होती है कृष्ण पक्ष की अमावस्या की तिथि होती है। अमावस्या की तिथि तो देखिए वैसे पितरों की तिथि होती है। देखिए, आज के दिन पितरों के निमित्त स्नान, दान, तर्पण आदि करने से, पितरों के निमित्त जो हम कर्म करते हैं उसको करने से पितृदेव प्रसन्न होते हैं और जीवन में हर प्रकार की खुशियां हम प्राप्त करते हैं। अमावस्या की तिथि में माता लक्ष्मी की विशेष पूजा, भगवान शिव की विशेष पूजा, भगवान श्री विष्णु की पूजा का विधान शास्त्रों में बताया गया है। अब दोस्तों मैं आपके साथ एक एक कर बहुत सरल सरल उपाय, कुछ टोटके शेयर करूंगी जिनको अपनाइएगा। पहला कार्य, पहला उपाय, अमावस्या की तिथि। देखिए, दीपावली हम अमावस्या की रात को मनाते हैं। अमावस्या की जो तिथि होती है इस दिन माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए आपको ये कार्य जरूर करना चाहिए। आज के दिन सुबह के ठीक 10 बजे आपको पीपल वृक्ष के नीचे एक शुद्ध घी का दीपक पूजन के बाद में जरूर लगाना चाहिए। इससे माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं। अमावस्या की तिथि में ऐसा बताया जाता है कि 10 बजे जो दिन का समय होता है माता लक्ष्मी पधारती हैं पीपल वृक्ष पर, और ऐसे में उस समय उनको अगर हम प्रसन्न करते हैं, घी के दीपक से उन्हें अर्पित करके, घी का दीपक उन्हें अर्पित कर प्रार्थना करते हैं कि हमारे जीवन में धन संपदा की कभी कमी ना हो, तो माँ हमें ये आशीर्वाद देती हैं। दूसरा कार्य, अमावस्या की तिथि में देखिए पीपल वृक्ष को हम जल से सिंचित करते हैं। इस दिन हमें भगवान श्री हरि विष्णु को अगर प्रसन्न करना है या पितृदेवों को प्रसन्न करना है तब भी हमें पीपल वृक्ष की अमावस्या की तिथि में जरूर पूजन करना चाहिए। तो पूजन में जैसे आप जल से संचित करते हैं तो उस पात्र में आपको गंगा जल रखेंगे, थोड़ा अक्षत डालेंगे, पुष्प डालेंगे, आप थोड़ा रोली डालें, चंदन डालें और काले तिल, अमावस्या की तिथि में काले तिल डालकर पीपल के वृक्ष को संचित करना चाहिए। इससे भगवान श्री हरि विष्णु तो प्रसन्न होते ही हैं, पितृदेवों का आशीर्वाद भी हमें प्राप्त हो जाता है। तीसरा उपाय, अमावस्या के दिन आपको दिन में ही आप कर सकते हैं। पितरों के निमित्त जो कर्म करते हैं ना हम, वो 12 बजे के बाद से, मतलब जो दोपहर का मध्याह्न का समय होता है वो सर्वोपरि माना गया है, तो आप उसी समय कीजिए। तो पितरों के निमित्त आपको सरसों के तेल का एक दीपक पीपल वृक्ष के नीचे लगाना चाहिए।
ये कर्म आप कर सकते हैं। पांचवा कार्य, अमावस्या की तिथि में आपको अपने घर में दक्षिण दिशा की ओर सरसों के तेल का एक दीपक लगाना चाहिए। दक्षिण दिशा पितरों की दिशा होती है और ऐसा करने से पितृ प्रसन्न होते हैं, आपको आशीर्वाद देते हैं। अमावस्या की तिथि में देखिए, सुबह सुबह हम कहते हैं ना कि हमारे घर के जो मुख्य द्वार हैं, जो हमारा दरवाजा होता है, उसको बहुत अच्छे से साफ करना चाहिए। मुख्य द्वार पर हमें जल से जरूर सफाई करनी चाहिए, जल का छिड़काव करना चाहिए। अगर आप रोजाना नहीं करते, देखिए कई लोग तो नियम से ब्रह्म मुहूर्त में ऐसा कार्य कर लेते हैं, लेकिन कई लोगों से नहीं हो पाता है अगर संभव, तो कम से कम अमावस्या की तिथि में आपको सुबह, जब भी आप सुबह जल्दी उठे, कोशिश करें ब्रह्म मुहूर्त में उठे, नहीं उठ सकते तो जल्दी सूर्योदय के समय तक तो उठ ही जाना चाहिए। उठ करके आपको अपने मुख्य द्वार पर जल का छिड़काव जरूर करना चाहिए। अमावस्या की तिथि में ऐसा बताया गया है शास्त्रों में कि जो पितृ देवता होते हैं आपके दरवाजे पर वायु रूप में मौजूद रहते हैं। सुबह सूर्योदय से लेकर सूर्यास्त तक पितृदेव वहीं पर रहते हैं, तो उनके निमित्त उनको ये हम जल देना इसे कहते हैं। अमावस्या की तिथि में अगर उनको आप जल देते हैं इस प्रकार से अपने घर के मुख्य द्वार पर, इससे वो बहुत प्रसन्न होते हैं। आपके जीवन में हर प्रकार की खुशियां उनकी कृपा से बरसती है। छठा जो उपाय है, अमावस्या के दिन आपको चार जानवरों को जरूर खाने के लिए देना चाहिए, भोजन स्वरूप जो आप दे सकते हैं। जैसे पहले मछलियों को आटे की गोलियां बना करके अमावस्या की तिथि में अगर आप बहते जल में जाकर देते हैं जहां मछलियां रहती है, ये बहुत शुभता आपके जीवन में लेकर आता है। दूसरा, आज के दिन किसी भी कुत्ते को सरसों तेल से चुपड़ी हुई रोटी अगर आप खिला देते हैं, कुत्ता खा लेता है, आपके जीवन की समस्त जो समस्याएं हैं उससे आपका छुटकारा हो जाता है, शत्रुओं का नाश होता है। बहुत ही अच्छा उपाय है, पितृदेवता प्रसन्न होते हैं तो ये कर सकते हैं। तीसरा, गौ माता को आज के दिन अमावस्या के दिन रोटी पर थोड़ा सा गुड़ रख करके किसी भी गौ माता को आप भोजन जरूर दें। आज के दिन आपको कौवे को कौवे को आप थोड़ी सी रोटी उस पर खीर रख करके कौवे के नाम का ग्रास आपको आज अपने भोजन के पहले अमावस्या की तिथि में जरूर लगाना है। तो ये चार ऐसे जानवर हैं, कह सकते हैं मछली सहित, आपको अमावस्या की तिथि में इनको जरूर ही खाने के लिए देना चाहिए। सातवां, अमावस्या के दिन आपको जरूरतमंदों को, गरीबों को, ब्राह्मणों को, जितने ज्यादा से ज्यादा लोगों को भोजन करा सके, इसका बहुत पुण्य फल है। इससे पितृदेवता बहुत प्रसन्न होते हैं और उनके आशीर्वाद हमें प्राप्त होता है। इससे जीवन में हर प्रकार की खुशियां, चाहे नौकरी व्यवसाय में हमारी तरक्की रुकी हुई है, शादी ब्याह में घर में अड़चने आती हैं, धन रुकता नहीं है, मतलब बरकत नहीं होती है, कलेश रहता है, इन सभी चीजों से छुटकारा मिलता है। आठवां उपाय, आज आपको अपने घर में शाम के समय 9 से 10 बजे के बीच माता लक्ष्मी के निमित्त ईशान कोण में एक शुद्ध घी का दीपक जरूर लगाना चाहिए। ये जो दीपक लगाएंगे इसकी बाती आपको लाल रखनी है, इसमें थोड़ा सा एक चुटकी केसर डाल दें। ऐसा करने से माता लक्ष्मी की कृपा हमेशा आपके घर पर बनी रहती है। ऐसे घर की जो तिजोरियां हैं वो हमेशा धन से भरी रहती हैं। तो अमावस्या की तिथि में नियम से इस कार्य को भी जरूर कीजिए। नौवां कार्य, आज के दिन अमावस्या की तिथि में अगर आप देखिए स्नान दान की तिथि होती है ना, तर्पण की तिथि होती है, तो पितरों के निमित्त बहुत सारे कर्म बताए। अगर आप स्नान करने के लिए ब्रह्म मुहूर्त में किसी नदी में जाकर, किसी तालाब में जाकर स्नान नहीं कर पाते तो घर में ही उठकर ब्रह्म मुहूर्त में आपको स्नान करना चाहिए। अपने नहाने के जल में थोड़ा सा पहले गंगा जल मिलाएं और उसी जल से स्नान करें। ये भाव करते हुए कि आप गंगा स्नान कर रहे हैं, यमुना स्नान कर रहे हैं, आपको उतना ही पुण्य फल प्राप्त होता है, समस्त पापों का नाश होता है। भगवान श्री हरि विष्णु माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं। दसवां कार्य आज आपको क्या करना चाहिए, अमावस्या के दिन आपको भगवान शिव का अभिषेक जरूर कर करना है। देखिए ये पूजन से संबंधित जितने उपाय मैंने बताए बहुत ही सरल हैं, बहुत ही आसानी से आप कर सकते हैं। तो किसी भी शिवालय में जाकर के आज आपको भगवान शिव का अभिषेक करना है। जब भगवान शिव का अभिषेक करेंगे, आप चाहे तो जल से करें या पंचामृत से करें, विधान के साथ पूजन करें, लेकिन जब जल से अभिषेक करेंगे उसमें काले तिल जरूर मिला करके अभिषेक करें। ये भी एक बहुत ही सुंदर उपाय है जो अमावस्या की तिथि में अगर आप करते हैं, सर्व पापों का नाश होता है, शत्रुओं का नाश होता है, पितृदेवता प्रसन्न होते हैं, ग्रह दोषों से मुक्ति मिलती है, काल सर्प दोषों से मुक्ति मिलती है। तो अमावस्या की तिथि में शिव पूजन आपको जरूर करना चाहिए। तो ये 10 ऐसे उपाय हैं, 10 ऐसे इसे महा उपाय बोलते हैं। अगर अमावस्या की तिथि में हम कर लेते हैं, यकीन मानिए हमारा जीवन इससे बदल सकता है। और ये हमारे हाथ में है कि इन छोटे सरल कर्मों को हम जरूर करें। उम्मीद करती हूँ ये सभी जानकारियां आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं, इस तरह की जानकारियां आपको भी अच्छी लगती है तो चैनल को कृपया कर सब्सक्राइब कर लें। नोटिफिकेशन के लिए ऑल बटन पर प्रेस कर दें ताकि आने वाले समय में सभी व्रत त्योहारों की संपूर्णता से सभी जानकारियां आपको जब भी मैं वीडियो शेयर करूं उसकी नोटिफिकेशन सही समय पर प्राप्त हो जाए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय माता दी, जय श्री हरि विष्णु।